bhavishya malika के इस भविष्यवाणी को आज तक कोई भी समझ नहीं पाया। ध्यान से सुनिएगा। 13 दिनों का पक्ष गिरेगा जब, कल्कि का लीला लगेगा तब, क्षेत्र में होगा एक ब्रह्मचारी राजा, अनेकों दिनों तक पृथ्वी पर शासन करेगा। 13 दिनों के पक्ष के समय ही होगा वो प्रकाशित। kaliyug का अंत उसी समय पर होगा निश्चित। एक पक्ष सामान्यतः 15 दिनों का होता है, कभी-कभी 14 या 16 भी, परंतु 13 दिनों का होना एक अत्यंत विरल घटना है। इसको समझना सबके बस की बात नहीं, और यदि समझ गए तो सतयुग अधिक दूर नहीं।
जय और पराजय का विचार छोड़ के कर्तव्य पर ध्यान दो, डर अपने आप दूर हो जाएगा।
फेक सोशल मीडिया अकाउंट से सावधान रहे। मेरे सभी ऑफिशियल सोशल मीडिया अकाउंट्स का लिंक पिन्ड कमेंट, वीडियो के डिस्क्रिप्शन एवं बायो में मिल जाएंगे। संसार में जब भी कोई घटना होता है उसका प्रभाव पृथ्वी पर उपस्थित प्रत्येक जीवन पर पड़ता है। बारिश होता है तो सबके लिए होता है, किसी एक के लिए नहीं। धूप तेज होता है तो गर्मी सबको लगता है, किसी एक को नहीं। कहने का अर्थ पूरा संसार आपस में इंटरकनेक्टेड है। ग्रह नक्षत्र एवं उनसे जुड़े अन्य चीजें पृथ्वी पर तथा हमारे जीवन पर बहुत ही गहरा प्रभाव डालते हैं। ये प्रभाव अवश्य दिखाई नहीं देता, परंतु अनुभव अवश्य किया जा सकता है। पुण्य पवित्र भारत के भूमि पर जब से मनुष्य सभ्यता का आरंभ हुआ तब से लेकर आज तक ज्योतिष विज्ञान तथा शास्त्र हमारे जीवन का एक महत्वपूर्ण भाग बना हुआ है। चाहे किसी सनातनी राजा का राजाभिषेक हो या किसी प्रधानमंत्री का शपथ ग्रहण, चाहे युद्ध आरंभ करने का दिन निर्धारित करना हो या देश में कोई बड़ा कार्यक्रम या फिर स्वयं के जीवन में कोई शुभ कार्य, हमेशा से ग्रह नक्षत्र तिथि को देखकर ही ज्योतिष शास्त्र का सहायता लेकर ही किया जाता है। चाहे मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम हो या बांसुरीधारी भगवान श्री कृष्ण, उन्होंने भी अपने जीवन काल में ज्योतिष शास्त्र को सबसे अधिक महत्व दिया था। प्रत्येक मनुष्य के मन में ये प्रश्न कभी ना कभी तो आया ही होगा कि kaliyug का अंत कब होगा। इस विषय पर नाना मुनि नाना मत देते हैं, परंतु इस प्रश्न का सटीक उत्तर केवल bhavishya malika के ग्रंथों में लिखा है। bhavishya malika में वर्णित तथ्यों पर संदेह करना कठिन इसीलिए है क्योंकि आज तक जो भी लिखा था सब सच हुए हैं, यानी एक्यूरेसी 201% है, परंतु उन तथ्यों को डिकोड करना सबके बस की बात नहीं। अब पूरे ध्यान से सुनिएगा एवं समझिएगा, क्योंकि ये एक अत्यंत महागुप्त भविष्यवाणी है जिसको संपूर्ण रूप से खुलकर प्रकाशित करने का अनुमति नहीं है। पंच सखाओं में श्रेष्ठ विश्व के सबसे महान भविष्यवक्ता संत गुरु अच्युतानंद जी ने bhavishya malika के माध्यम से कहा था कि 13 दिन पक्ष होइब जेबे, कଳଙ୍କିର ଲୀଳା ଲାଗିବ ତେବେ, କ୍ଷେତ୍ରରେ ହୋଇବ ବ୍ରହ୍ମଚାରୀ ରାଜା, ଅନେକ ଦିନ ପାଳିବ ପରଜା।
अर्थ, 13 दिनों का पक्ष गिरेगा जब कल्कि का लीला लगेगा तब। क्षेत्र में होगा एक ब्रह्मचारी राजा, अनेकों दिनों तक देश पर शासन करेगा। अब इसको सरल भाषा में समझने का प्रयास करते हैं। सनातन पंचांग यानी कैलेंडर में दो पक्ष होते हैं, एक है कृष्ण पक्ष, दूसरा है शुक्ल पक्ष। एक पक्ष सामान्यतः 15 दिनों का होता है, कभी-कभी एक दिन घटकर 14 या एक दिन बढ़कर 16 भी हो जाता है, परंतु एक पक्ष 13 दिनों का होना एक विरल घटना होने के साथ-साथ एक अत्यंत अशुभ सूचक है। ऐसा मैं नहीं, अनेकों ऋषि मुनि साधु संत कहकर गए हैं। संत गुरु अच्युतानंद जी के अनुसार जब kaliyug के अंतिम कालखंड में अर्थ अंग्रेजी वर्ष 1999 के बाद 13 दिनों का पक्ष गिरेगा, तब संसार में अनेकों प्रकार के बड़े घटनाएं होंगे, जैसे युद्ध, प्राकृतिक आपदा, खंड प्रलय, सत्ता परिवर्तन, देशों का अंत इत्यादि, जिस पर हम आगे चर्चा करेंगे। गुरुदेव ने इस भविष्यवाणी में एक स्वतंत्र कालखंड अर्थ टाइमलाइन के विषय में कहने का प्रयास किया है, जिस कालखंड में 13 दिनों का पक्ष गिरा होगा, संसार में बड़े संख्या में मनुष्य मरते रहेंगे एवं भारत का नेतृत्व एक ब्रह्मचारी कर रहा होगा। गुरुदेव ने आगे कहा था कि अनेकों दिनों से पाली बोटी मोही, 13 दिनों पक्षे छत्र उड़ाई। अर्थ अनेकों दिनों तक वो व्यक्ति देश का नेतृत्व करेगा एवं 13 दिनों के पक्ष के समय ही सबके सामने प्रकाशित होगा। अब प्रश्न है कि ये 13 दिनों का पक्ष कब हुआ था? bhavishya malika के अनुसार kaliyug का अंतिम चरण यानी लास्ट फेज अंग्रेजी वर्ष 1999 से आरंभ होगा एवं तीन तेरह दिनों के पक्ष के अंदर ही समाप्त हो जाएगा। 1999 के बाद वर्ष 2013 में kaliyug के अंतिम चरण का पहला 13 दिनों का पक्ष गिरा था। उसके बाद वर्ष 2021 में दूसरा 13 दिनों का पक्ष गिरा था एवं तीसरा तथा अंतिम 13 दिनों का पक्ष 24 अंक यानी 2024 से 2025 के बीच गिरेगा। मैं ठहरा मूर्ख व्यक्ति, अब कौन से 13 दिनों के पक्ष के समय कौन सा ब्रह्मचारी राजा भारत का नेतृत्व कर रहा है, यह आप ही जानो। महाप्रभु जगन्नाथ एवं पंचसखाओं के आशीर्वाद से 2013 में हुए 13 दिनों के पक्ष के विषय में इंटरनेट पर पहली बार मैंने अपने फेसबुक पेज पर प्रकाशित किया था एवं 2021 में हुए 13 दिनों के पक्ष के विषय में इंटरनेट पर पहली बार मैंने अपने यूट्यूब चैनल पर प्रकाशित किया था। उसी तरह 24 अंक में होने वाला अंतिम 13 दिनों का पक्ष कौन से डेट पर होगा उसका तथ्य भी सही समय पर अवश्य प्रकाशित करूंगा। गुरुदेव ने आगे कहा था कि एते एते कथा होइले जाण कଳି शेष बोली निश्चय प्रमाण, तही उत्तरे जे सत्य होइब अच्युति वचन आन न होइब। अर्थ, जब ये सब बात सच होते हुए दिखेगा तब kaliyug का अंत अवश्य होगा, सतयुग का आरंभ उसके बाद होगा, अच्युत का वाणी सत्य सिद्ध होगा।
600 वर्ष पूर्व गुरुदेव ने जो जो कहा था आज सच हो रहा है। तो क्या इसका मतलब अंत अब निकट है? संत गुरु अच्युतानंद जी ने एक और भविष्यवाणी के माध्यम से कहा था कि नब नब तीनी कंपिब मेदिनी बार बेनी मिसाइबु से काଳରେ पृथ्वी संगार होइब दस ग्रामे जणे थिब। अर्थ नौ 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 पृथ्वी होगा कंपमान, बारह मिला देने पर मिलेगा प्रमाण, पृथ्वी पर होगा भीषण रण, क्योंकि धरती बन जाएगा शमशान। नौ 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 यानी अंग्रेजी वर्ष 1999, जिस वर्ष में इतिहास का सबसे शक्तिशाली समुद्री तूफान यानी सुपर साइक्लोन उड़ीसा से टकराया था, तब मनुष्य जाति उस दृश्य को देखकर भयभीत हो गया था। 1999 के साथ दो बार बारह को मिला देना, 1999 प्लस 12 इंटू 2 इक्वल्स टू 2023 यानी 2023। रशिया यूक्रेन का युद्ध, इजराइल पैलेस्टीन का युद्ध, टर्की का भूकंप, लीबिया का dam collapse, Myanmar, Iraq, Syria, African continent के अनेकों देश, आज दुनिया का लगभग आधा भाग भयंकर विनाश का शिकार हो चुका है या फिर बड़ा विनाश जारी है, जिसमें प्रतिदिन असंख्य मनुष्य मारे जा रहे हैं या मारे जा चुके हैं। एवं ऐसा परिस्थिति kaliyug के इतिहास में कभी नहीं हुआ था। bhavishya malika के इन तथ्यों को निन्यानवे फीसदी लोग नजरअंदाज करेंगे, मजाक भी उड़ाएंगे, परंतु जब अंतिम तेरह दिनों का पक्ष गिरेगा तब यही लोग सबसे पहले संहार का शिकार बनेंगे। भयभीत करने का प्रयास नहीं कर रहा। गुरुदेव ने कहा था कि गुप्त भावे लीला होइब प्रकाश, भकत जानिबे तितही, अज्ञानी माने जे भेद न पाइबे तते मु देली चेताई। अर्थ गुप्त रूप से लीला प्रकाशित होगा, भक्तों को होगा उसका ज्ञान, अज्ञानी इसको समझ नहीं पाएंगे। याद रखना है शिष्य राम। क्या आप बता सकते हैं कि हाल ही में भारत के किस राज्य के एक गांव पर आईएसआईएस के आतंकियों ने कब्जा कर लिया था? जल्दी से उत्तर कमेंट कर दीजिए, क्योंकि सही उत्तर देने वालों में से एक का नाम मैं कल के अध्याय में प्रकाशित करूंगा। पिछले अध्याय में मैंने पूछा था कि रशियन प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन हाल ही में कौन से इस्लामिक देशों के यात्रा पर गए थे? सही उत्तर है सऊदी एवं यूएई। विजेता का नाम है देवेंद्र महारा। हमारे परिवार से जुड़ने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप भी इस परिवार का हिस्सा बने, लाइक शेयर सब्सक्राइब करें ताकि सच हर घर तक पहुंच पाए। जय जगन्नाथ, जय पंचसखा, जय हिंद।